नमस्कार, StudyIQ IAS हिंदी में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं virad dubey. आज mudde ki baat के इस कार्यक्रम में फिर से एक महान व्यक्तित्व के ऊपर मैं चर्चा करने जा रहा हूं। पीछे भी मैंने कई सारे महान व्यक्तित्वों पर चर्चा की है, जिसमें हाल ही में आपने शिवाजी के बारे में पढ़ा था। वीर शिवाजी, छत्रपति शिवाजी, शिवाजी राजे, महाराज, ऐसे तमाम सारे टाइटल्स उनको दिए जाते हैं। और आज भी हम शिवाजी के ऊपर ही चर्चा करने जा रहे हैं। पर आप सोच रहे होंगे सर ऊपर तो आपने लिखा है lachit borphukan, लेकिन इनको भी हम शिवाजी ही कहेंगे। क्या है शिवाजी से इनका कनेक्शन, इसको समझने का प्रयास करेंगे। इसके पहले दूसरे व्यक्तित्वों के ऊपर भी मैंने चर्चा की है, उनको भी आप जरूर देख लीजिएगा mudde ki baat के प्रोग्राम में। तो चलिए, आज का जो ये टॉपिक है ये करंट से तो रिलेटेड है ही, यहां से आप जीएस पेपर वन को कनेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से आने वाले जो क्वेश्चंस हैं वो भी आपको यहाँ से हेल्पफुल रहेंगे। बाय the way, अगर करंट के टॉपिक उठाए जाते हैं तो, क्योंकि ऐसा ऐसा कई बार हो जाता है UPSC में कि क्वेश्चन जो है वो हिस्ट्री का होता है, लेकिन कहीं ना कहीं उसका कनेक्शन जो है आप कहीं ना कहीं करंट अफेयर्स से होते हुए देख पाते हैं। तो इन सारे बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए हम आज के इस विषय पर चर्चा करेंगे। Assam राज्य, जिसको आज आप Assam राज्य कहते हैं, उसके प्रारंभिक इतिहास के बारे में थोड़ी सी झलक आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो उसको आप थोड़ा सा कला एवं संस्कृति के माध्यम से भी जोड़ सकते हैं, युद्ध नीतियों के माध्यम से भी जोड़ सकते हैं, राजनीति और रणनीति, तमाम सारे जो एस्पेक्ट्स हैं वो कनेक्ट करके आप इसमें देखा, इस, इस लेक्चर को देख सकते हो। इसमें जहां जहां जरूरत पड़ेगी मैं आपको इंडिकेट करता चलूंगा, बताता चलूंगा कि यहां से भी प्रश्न बन सकते हैं, उसे आप जरूर ध्यान से सुनिएगा। और सेशन के अंत में भी इसी अध्याय से रिलेटेड या इसी चैप्टर, इसी टॉपिक से रिलेटेड मैं आपसे एक क्वेश्चन भी करूंगा और आपसे उम्मीद करूंगा कि आप अंत में जाकर के उसका आंसर जरूर दें। देख रहे हैं lachit borphukan के बारे में लिखा हुआ है। यहां पर एक व्यक्तित्व, करेक्टर का नाम है लचित, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं जब मध्यकालीन भारत में Auragjeb के शासनकाल की जब हम बात करते हैं और वहां पर अहोम साम्राज्य की जब हम बात करते हैं। तो इसमें एक कह सकते हैं कि ये नौसेना कमांडर थे जिनका नाम था lachit borphukan. इसमें borphukan जो शब्द आया हुआ है ये एक कमांडर को रिप्रेजेंट करता है, मतलब उस भाषा में हम इसको कमांडर बोलते हैं, ठीक है। जैसे तमाम सारे सैनिकों के आपने या फिर जो पदाधिकारी होते हैं, सैन्य पदाधिकारी, उनके नाम के आगे टाइटल्स लगे हुए देखते हो, उसी तरीके से इनके नाम के पीछे टाइटल लगा हुआ है, जिसको हम आज के एडमिरल के इक्विवेलेंट मान सकते हैं, ठीक है। तो इनको हम लोग एक कह सकते हैं नेवल एडमिरल के रूप में जानते हैं। तो चलिए इनके इतिहास को पढ़ेंगे, लेकिन यहां पर जरा देखिए, सबसे पहले मैंने नाम दिया है इनको शिवाजी का, Assam का शिवाजी। तो इसीलिए मैंने आपको बताया कि आज भी हम शिवाजी के बारे में ही जानने वाले हैं। पर ये जो शिवाजी थे, जो पहले हम लेक्चर में पढ़ चुके हैं, वो छत्रपति शिवाजी हैं, जो कि आपको मालूम है मराठा साम्राज्य के लिए उन्होंने जीतोड़ कार्य किए थे। मजे की बात यह है कि उसको भी हमने Auragjeb के साथ जोड़ करके आपको बताया था। उनके जो युद्ध हैं वो Auragjeb के साथ किस प्रकार से हुए थे उनके बारे में मैंने पूरी डिटेल आपको बताई थी, और किस प्रकार से वो आगरा के किले से धता बताते हुए वहां से निकल भागे थे। आज हम जिस शिवाजी की बात करने जा रहे हैं वो Assam के शिवाजी कहलाते हैं और उन्होंने भी इसी तरीके की वो युद्ध नीति अपनाई है जो शिवाजी की युद्ध नीति है। तो ये अपने आप में एक कनेक्शन है। यहां से गोरिल्ला युद्ध नीति के बारे में आपसे पूछा जा सकता है। तो गोरिल्ला युद्ध नीति जो है शिवाजी की भी है और अहोम साम्राज्य को प्रोटेक्टर प्रोटेक्शन देने वाले नेवल कमांडर जो लचित हैं उनको भी हम लोग इसी युद्ध नीति के एक पारंगत योद्धा के रूप में देखते हैं। बात करेंगे उसकी उनकी इस युद्ध नीति के बारे में, लेकिन अभी ये चर्चा में इसलिए है क्योंकि इस वर्ष लचित की 400वीं जयंती मनाई जा रही है, फोर हंड्रेड जयंती मनाई जा रही है, जिनका नाम आप यहां पर देखें अभी lachit borphukan. तो सबसे पहले lachit borphukan कौन थे, फुरकान कौन थे, ये आपको शुरुआत में पता ही चल गया होगा, ठीक है। अब Assam Government जो है वो केंद्र सरकार के साथ मिलकर के, इसमें केंद्र सरकार भी मतलब इंटरेस्टेड है, और उसने मिलकर के 23, 24 और 25 नवंबर को, 25 नवंबर 2022 यानी इसी साल की मैं बात कर रहा हूं, इस वर्ष तीन दिन लगातार ये बोरफुकन दिवस के रूप में इसको मनाया गया है। तो इनकी जन्म दिवस को तीन दिन तक Assam में मन, Assam सरकार के कहने से दिल्ली में इसका आयोजन भी हुआ, दिल्ली में इसके लिए कार्यक्रम आयोजित किए गए, ठीक है, 2022 में। तो आज हम इन्हीं के बारे में जानने वाले हैं और उन युद्धों के बारे में चर्चा करने वाले हैं जिसकी वजह से इनकी इंपॉर्टेंस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ी है। तो आइए कुछ फैक्ट्स के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं। एक नेता है मोमाई तुमली बरबरुआ, ये इनके पिताजी हैं। प्रारंभिक तौर पे अगर हम देखें तो जो ये अहोम साम्राज्य है ये कहीं ना कहीं बंधुआ मजदूरी मजदूरी करने वाले जो लोग हैं उन पर आश्रित है। और शुरुआत में ये जनजातीय प्रकरण, क्या कह सकते हैं, जनजातीय रूप से निवास करते हुए दिखाई देते हैं। माना जाता है कि तकरीबन तेरहवीं शताब्दी के आसपास से अहोम जो साम्राज्य है उसका अस्तित्व देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मोमाई जो थे ये शुरुआत में जो अहोम राजा हुआ करते थे उनके यहाँ पर एक कह सकते हैं कि बंधुआ मजदूरी के तौर पर कार्य करते थे और तकरीबन चार रुपए वार्षिक की आय पर उनको ये मजदूरी करनी पड़ती। तो उस वो कर्ज जो है जब वो अदा करना था तो वो कर्ज नहीं अदा कर पा रहे थे सरकार को, तो सरकार ने उसी चार रुपए की वसूली के लिए क्या किया, इनके पिताजी जो थे उनसे बंधुआ मजदूरी करवाई। लेकिन क्योंकि वो अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छी उनके अंदर प्रतिभा थी, नेतृत्व क्षमता बहुत ज़्यादा अच्छी थी उनकी, और इस क्षमता को देखते हुए अहोम साम्राज्य के दसवें राजा जो प्रताप सिंह थे, उन राजा राजा प्रताप सिंह या प्रताप सिन्हा कहीं कहीं लिखा रहता है, तो राजा प्रताप सिंह ने मोमई को वो जो बंधुआ मजदूरी है उससे मुक्त करके कमांडर के कमांडर इन चीफ के तौर पर उनको यहाँ पर प्रमोट किया।
और फिर उसके बाद इनकी जो पीढ़ी आगे आई, उन सबने अहोम साम्राज्य में सेना के पद पर कार्य किया। और इसी पीढ़ी में से जो आप अगला जो देख सकते हैं, इनका जो बेटा हुआ, जिसे आप लचित के नाम से जान रहे हैं, ये लचित जो है अगले राजाओं को सर्व करते ही होते हैं एज अ नेवल कमांडर। ठीक, तो ये इनका इनिशियल कह सकते हैं प्रारंभिक जो परिचय है वो मैंने आपको दिया है। यहां पर आप देखेंगे शुरुआती तौर पर अगर आप देखो तो लचित जो हैं, लचित को शुरुआती तौर पर रॉयल अस्तबल का प्रभारी बनाया गया था। और सत्रहवीं शताब्दी के जो अहोम साम्राज्य के जो शासक हुए, खासकर जिसमें चक्रध्वज का नाम आता है, उनके साम्राज्य में इनको स्पेशल गार्ड यूनिट में शामिल किया गया। और जब ये अपनी सेना के लिए सर्व कर रहे थे तो उस समय इनकी नेवल जो फोर्सेस हैं, जिसको जो एक स्ट्रॉन्ग यूनिट के तौर पर सामने आई, खासकर मुगल सेनों सेनाओं के खिलाफ, तो उसमें नाव के पुल बनाने की कला और समुद्र में या जल में या नदियों में दुश्मन को घेरने की कला, ये सब इन्होंने नई नई टेक्निक्स जो हैं वो डेवलप करी थी। किस तरीके से पुल बनना चाहिए, किस तरीके से लोगों को रोकना चाहिए, किस तरीके से स्थल में लड़ने वाली सेना को घेर करके जल की ओर लाना चाहिए, ये सारे जो प्रयोग किए गए थे वो इनके द्वारा किए गए थे, लचित के द्वारा। तो ये उनकी अपनी टेक्निक थी खुद की, और इसमें उन्होंने अपने सैनिकों को दूसरे कमांडर्स के माध्यम से ट्रेन भी किया था। तो इन इनकी इस चीज से प्रेरित होकर के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आत्मनिर्भर सेना के प्रतीक के रूप में इस वर्ष को मनाने की बात करी थी। तो आप देख ही रहे हैं कि जो प्रेजेंट टाइम में जो गवर्नमेंट है केंद्र सरकार में, वो आत्मनिर्भर नाम की चीज को लेकर के काफी ज्यादा चीजें जो है वो एक्सप्लोर कर रही है। तो सेना में भी आत्मनिर्भरता, सेना के वेपन्स में भी आत्मनिर्भरता को लेकर के आया जा रहा है। तो इसी चीज को मनाने के लिए ये जो दिवस है ये मनाया गया है इस बार। ये जो तीन दिन मैंने आपको दिखाए, इसमें कुछ विशेष तरीके के टारगेट्स रखे गए या फिर यूं कह सकते हैं कि लक्ष्य रखे गए, किन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इन चीज़ों को मनाया गया, उसको अगर हम देखें तो भारतीय नौसैनिक शक्ति को मजबूत करने का उद्देश्य इसमें शामिल है, अंतर्देशीय जल परिवहन को पुनर्जीवित करने का उद्देश्य शामिल है इसी आत्मनिर्भर सैन्य योजना के अंतर्गत अगर देखा जाए तो। नौसेना की रणनीति से जुड़े बुनियादी ढांचे के निर्माण की जो प्रेरणा है, जैसे कि मैंने बताया कि नाव के पुल बनाने की जो प्रेरणा है वो लचित से आती है। तो जब आपको दुश्मन घेर चुका हो तो आप ये दुहाई नहीं दे सकते हैं कि मेरे पास में उपकरणों की कमी थी या फिर मेरे पास में रिसोर्सेज नहीं थे। आपको एज अ कमांडर वहां पर मोटिवेट करना होता है सैनिकों को और खुद भी प्रेरित होना होता है। तो तमाम ऐसे एक्सपेरिमेंट्स जो हैं वो होते हैं जो आगे चल करके सक्सेसफुल होते भी हैं। तो यहाँ पर वो चीज़ हमको देखने को मिली और इस तरीके से प्रेर प्रेरित होना चाहिए आज के सैनिकों को भी, या नौसेना की जो रणनीति है उससे प्रेरित होनी चाहिए। ऐसा आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ने का एक कदम है, ऐसा माना जा रहा है। इनफैक्ट अगर हम सब सेना की बात कर रहे हैं तो प्रेजेंट टाइम में आप देखोगे जो लोग एनडीए, एनडीए का मतलब नेशनल डिफेंस एकेडमी से जब पास आउट होते हैं, पासिंग आउट परेड जब होती है, तो उस दौरान जो सबसे अच्छा कैडेट होता है उसे स्वर्ण पदक से सम्मानित किया जाता है। और ये परंपरा सन 1999 से चली आ रही है, 1999 से। तो उस पदक को बोला जाता है lachit borphukan पदक। शायद आप में से काफी कम लोगों को ये बात मालूम होगी, हालांकि जिसने UPSC की प्रिपरेशन थोड़ी पहले करी है, UPSC ही एनडीए और सीडीएस के एग्जाम्स कंडक्ट कराता है, और जिन लोगों ने इस चीज़ को देखा होगा, जाना होगा, तो उन्हें ज़रूर इसके बारे में मालूम होगा। अदरवाइज जो लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं और खासकर एनडीए और सीडीएस वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, तो आप भी दृढ़ प्रतिज्ञ होइए आज से कि जब आप एनडीए के रूप में जब आप निकलेंगे बाहर, कमीशन होकर के जब बाहर निकलेंगे, तो आप भी इस स्वर्ण पदक को गेन करना चाहेंगे। और आज की स्टोरी सुन करके ज़रूर आप उसे गेन करना चाहेंगे, ऐसी मेरी उम्मीद है। हालांकि इस वीर बहादुर का निधन 25 अप्रैल 1672 को अपनी जो उस समय की जो साम्राज्य है उसको सर्व करते हुए हुआ था। काफ़ी ज़्यादा बीमार हो चुके थे ये, बीमारी की हालत में भी उन्होंने युद्ध लड़ा, लेकिन जब फाइनली अहोम साम्राज्य को उन्होंने मुगल सैनिकों को खदेड़ दिया अहोम साम्राज्य से, तभी जाकर के अंतिम सांस ली है। ये एक बड़ी बात है। चलिए बात करेंगे हम लचित के बारे में, लेकिन क्योंकि ये अहोम साम्राज्य बार बार नाम आ रहा है बीच में, तो सबसे पहले ये जानने का प्रयास करते हैं अहोम साम्राज्य का अस्तित्व कहाँ से है और कैसे है। थोड़ा बहुत अहोम साम्राज्य के बारे में पहले जानते हैं। तो यहां से आपको मेंस में लिखने के लिए आ सकता है, पहली बात तो, ठीक है। यहां से आपको मेंस के बारे में लिख सकता है, अहोम साम्राज्य की अहमियत के बारे में पूछा जा सकता है, अहोम साम्राज्य, और इसके अलावा मैं कह सकता हूं कि कौन कौन से कैंपेन्स रहे हैं मुगल सल्तनत के अहोम साम्राज्य के खिलाफ, ऐसे करके क्वेश्चन पूछा जा सकता है। या फिर lachit borphukan की चौसवीं वर्षगांठ है तो डायरेक्टली भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस तरीके से उन्होंने मुगल सेना को परास्त किया, उनकी सैन्य प्रणाली के बारे में डिस्कशन कीजिए। ऐसे तमाम सारे पॉइंट्स आपको मेंस के प्रोस्पेक्ट से देखने को मिल सकते हैं। और Prelims के हिसाब से ये सारे प्रश्न जो मैंने आपको बोला, जैसे ये वाला है, ठीक है, या फिर जैसे ये वाला है, ठीक, या ये वाला प्रश्न है, ये वाला जो प्रश्न है, ऐसे क्वेश्चन जो हैं आपको Prelims के तौर पर भी देखने को मिल सकते हैं। तो Prelims और Mains दोनों के हिसाब से आप इसको पढ़िए बढ़िया से। सबसे पहले तेरहवीं शताब्दी में छोलुंग सुकफा ने जो है एक तरीके से कह सकते हैं इसकी शुरुआत की थी अहोम साम्राज्य की। और अहोम साम्राज्य जो है वो काफी लंबे समय तक चला। तो आप देख सकते हैं तेरहवीं शताब्दी से जो अस्तित्व में आया ये अहोम साम्राज्य है, ये आगे चल करके उन्नीसवीं शताब्दी के लगभग तीसरे दशक तक आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। थर्टीन टू नाइनटीन्थ जो सेंचुरी है वहां का जो थर्ड डेकेड है, तीसरी तीसरी जो सदी है, वहां तक आपको वहां तक आपको देखने को मिल रहा है।
तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दशक, सदी नहीं लिख करके दशक लिखेंगे तो ज्यादा सही रहेगा, दशक, तीसरे दशक तक। यांडूब या यांडूबा, याडाम्बू की जो संधि है, याडाम्बू की संधि आपको प्रथम आंग्ल बर्मी जो युद्ध देखने को मिलता है उस दौरान आपको देखने को मिलता है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का कब्जा हो जाता है और उसके पहले तक ये साम्राज्य अपने आप को बचाता रहा है तमाम सारे दुश्मनों से, और खासकर मुगल जो आक्रांता इनके ऊपर आक्रमण करते हैं वो। खैर, शुरुआत में अगर हम देखेंगे तो अहोम जो है वो जनजाति है, अहोम जो है वो एक प्रकार की जनजाति है और इसी जनजाति से ही आगे चल करके वर्तमान जो Assam साम्राज्य आप देखते हैं उसका अस्तित्व जो है सामने आता है। यानी अहोम से ही अहम, Assam जो नाम है वो निकलता हुआ दिखाई देता है, उद्भिदित होता दिखाई देता है। शुरुआत में जनजाति जो इनका कल्चर था उसको इन्होंने अपनाया था, लेकिन बाद में ये हिंदू धर्म को इन्होंने अपना लिया था। तो हिंदू धर्म के सिद्धांतों के अनुरूप ही इन्होंने शासन भी किया, पूजा पाठ के तौर तरीके उनके वैसे रहे। हालांकि ऐसा नहीं है कि इन्होंने जनजाति परंपरा को बिल्कुल छोड़ दिया, रखा जनजाति परंपरा को, लेकिन शासन की जो मुख्य नीति थी वो हिंदू राजाओं की ही तरह थी। इन सब चीज़ों के बारे में जो बुरंजी के जो लेख हैं, बुरंजी लेख लेख जो हैं उसमें आपको देखने को मिल सकता है, जो कि असमिया भाषा में लिखे गए हैं। ठीक है, अहोम भाषा में पहले लिखे गए, बाद में उसको असमिया भाषा में कन्वर्ट कर लिया गया। अगर हम अहोम साम्राज्य के अगर हम राजनीतिक व्यवस्था की बात करें तो अहोम साम्राज्य की जो राजनीतिक व्यवस्था है वो निर्भर होने लगी किस पर, जिनको आप कह सकते हैं बंधुआ मजदूरी जो करने वाले लोग थे, बंधुआ मजदूरी, बंधुआ मजदूरी। और ये बंधुआ मजदूरी जो है ये इन्फोर्स करी गई थी भूइया व्यवस्था को हटा करके। भूइया व्यवस्था जो है वहां पर जमींदारी जो व्यवस्था हुआ करती थी, जमींदारी व्यवस्था, ठीक है, ये जमींदारी व्यवस्था को ही ये भूइया व्यवस्था कहा गया है। तो पुरानी जो जमींदारी व्यवस्था थी उसको हटा करके यहां पर बंधुआ मजदूरी की व्यवस्था जो है वो राजनीति की प्रमुख रूप में सामने आया, यानी कि यहाँ राजाओं ने इन चीजों को अपनाया, मतलब अपने कोर्ट्स में सैन्य पदों पर हो या फिर दूसरे पदों पर हो, वहां पर जो बंधुआ मजदूर थे उनको रखा है और इनको पाइक के रूप में जाना गया है। यानी ये जो बंधुआ मजदूरी है ये इन, इन, इन लोगों को पाइक के रूप में जाना जाता था और पाइक के अलग अलग रूप होते थे। कुछ को थोड़ा बहुत पे करके बंधुआ मजदूरी कराई जाती थी और कुछ से जो है बिना पे किए हुए बंधुआ मजदूरी कराई जाती थी। तो अलग अलग तरीके के बंधुआ मजदूरी भी प्रचलित थी। तो राज्य जो है वो बेसिकली अपने कामों के लिए पाइक्स पर ही डिपेंड करता था। सामाजिक दृष्टिकोण से देखें तो समाज जो है वो कुल या खेल के रूप में विभाजित था। कुल या खेल में कई सारे छोटे छोटे गांव हुआ करते थे, ठीक है। तो जो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स जो हैं वो कुल के रूप में या फिर खेल के रूप में जानी जाती थी, ठीक है। समाज जो है वो ज़्यादातर खेलों में बटा हुआ करता था और उनके ऊपर राजा का शासन होता था और इसके अंदर जो है वो छोटे छोटे गांव या अलग अलग जो आ, कह सकते हैं सामंतवादी प्रांत जो हुआ करते थे वो इसके अंतर्गत आते थे।
अगर हम सेना की बात करते हैं तो सेना का जो सर्वोच्च कमांडर है या सर्वोच्च जो सेनापति है वो राजा ही होता था, और वो अलग अलग विंग्स को बना करके जब युद्ध हुआ करते थे तो उस समय सैनिकों को इकट्ठा करते थे। और ये सैनिक भी ज्यादातर ये पाइक ही होते थे, मतलब इनको एट अ टाइम जो है भर्ती कर लिया जाता था सेना में और उनके कर्जे माफ किए जाते थे और उसी हिसाब से उनको जो है सेना में सर्व करने के लिए दिया जाता था काम। और क्योंकि ये जनजातीय विशेषता रखते हैं, पहाड़ियों से रिलेटेड हैं, वनों से रिलेटेड हैं, ठीक है, इनका जो साम्राज्य है उनसे सबसे अच्छी तरीके से घिरा हुआ है, नदियों वाला प्रांत है, तमाम सारे राज्यों की और देशों की सीमा को कनेक्ट करता है, जैसे कि चाइना वाली जो सीमा है, बांग्लादेश वाली सीमा है, इस तरीके की सीमा सीमा को कनेक्ट करता था। तो ये सब लोग घने जंगलों के आसपास घिरे हुए जो प्रांत थे उसका अच्छा लाभ उठाते थे। और इसमें इन्होंने गोरिल्ला नीति जो युद्ध की है, छापामार प्रणाली जो युद्ध की है, उसको लेकर के आए हैं। तो इन दो तरीके की जो प्रणाली है उसको लेकर के इन्होंने तमाम सारी विजय वो हासिल की हैं। इनके राज्य के अंतर्गत चमधारा, सराईघाट, सिमलागढ़ और कलियाबार, कजली और पांडु, ये कुछ इंपॉर्टेंट किले हैं जिनका नाम आप याद रख सकते हो इनके साम्राज्य के अंतर्गत, जिसमें सराईघाट का बैटल अभी मैं आपको बताऊंगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट रूप में जाना जाता है। आसपास की नदियों की बात करें तो यहाँ पर ब्रह्मपुत्र नदी होती है और ब्रह्मपुत्र नदी जो है इसको पूर्व और पश्चिम में भी डिवाइड कर रही है। एक समय आता है जब पश्चिमी जो Assam का जो प्रांत है, ब्रह्मपुत्र नदी से पश्चिमी Assam का जो प्रांत है वो मुगल इनसे छीन लेते हैं, गुवाहाटी वगैरह का जो प्रांत है वो सब ले लिया जाता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो आप अगर नदी के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें पूछी जा रही तो आप जियोग्राफिकली आप देखोगे तो ब्रह्मपुत्र नदी जो है वहां से बह रही है। और इसी नदी पर नाव का पुल बनाने की टेक्निक जो है वो lachit barphukan के द्वारा इंट्रोड्यूस की गई थी एक तरीके से युद्ध के समय में। अभी हम उसके ऊपर चर्चा करेंगे। अब आप एक बार जरा देख लो कि अहोम साम्राज्य जो है वो कहाँ तक फैला है। ये जितना भी ग्रीन वाला पार्ट आप देख रहे हो या फिर जिसको मैं शेडो इस तरीके से कर दे रहा हूँ ये रेड वाले पॉइंट से, ये पूरा का पूरा जो है ये आपका अहोम साम्राज्य है, ठीक है। और ये जो नदी बीच में आप बहते हुए देख रहे हैं ये ब्रह्मपुत्र नदी बह रही है, ठीक है, रिवर ब्रह्मपुत्रा है, ये आप देख सकते हैं रिवर ब्रह्मपुत्रा है। क्लियर हो रही बात? तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये पूर्व और पश्चिम में भी डिवाइड कर रही है और ये उत्तर और दक्षिण में भी डिवाइड कर रही है। यानी ब्रह्मपुत्र नदी जो है वो अहोम साम्राज्य को ईस्ट वेस्ट और नॉर्थ और साउथ दोनों तरीके से डिवाइड करती है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाला जो पोर्शन है ये वेस्टर्न है और ये वाला ईस्टर्न है, और ये वाला आप देख सकते हो नॉर्दर्न है और ये वाला क्या है, सदर्न है। तो शुरुआत में इस तरीके के प्रांत का डिवीजन भी हमको देखने को मिलता है। तो ओवरऑल इनको देखने के बाद, इसकी मैपिंग को समझने के पश्चात आप समझ सकते हैं वर्तमान समय में आप देखो यहाँ से बांग्लादेश कनेक्ट हो रहा है, उधर से भूटान है, चाइना तिब्बत का जो पार्ट है वो सब है, इधर से म्यांमार आदि की सीमाएं वगैरह जो हैं वो आपको टच होती हुई दिखाई देंगी, ठीक है। तो काफी बड़ा साम्राज्य था अहोम का। लेकिन अहोम के इस प्रॉस्पेरियस शुरुआत में काफी कह सकते हैं कि समृद्ध ये राज्य है, अपने ही रिसोर्सेज का इस्तेमाल करके बहुत ही अच्छी सैन्य शक्ति और जो भी रेवेन्यू सिस्टम था इनका ठीक ठाक था, मतलब इसमें कोई असंपन्नता दिखाई नहीं देती है। लेकिन तमाम प्रकार से अगर हम देखें तो ये उस समय के तत्कालीन जो बड़े मुगल शासक वगैरह हुआ करते थे या दूसरे जो रूलर्स हुआ करते थे, उनकी नज़र इनके ऊपर पड़ती थी और वो इनको कहीं ना कहीं पाना चाहते थे, जिससे कि उसका एक कारण ये भी था कि जो दूसरे जैसे चाइना या तिब्बत वगैरह की तरफ ट्रेड रूट्स जो है वो आसानी से ओपन हो सकते थे और जो पूर्वोत्तर के राज्य हैं उनके ऊपर कब्जा करने के लिए एक अच्छा स्टेशन बनाया जा सकता था। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आक्रांताओं ने इनके ऊपर अक्सर आक्रमण किए हैं। लेकिन जब आक्रांताओं की बात कर रहे हैं तो शुरुआत से थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले ग्यारह सौ तिरानवे में बख्तियार खिलजी जो है, जो मोहम्मद गोरी के साथ में भारत आया था, उसने आपको मालूम है नालंदा वगैरह को पूरी तरीके से जला के नष्ट कर दिया था। तो उसी ने ही यहाँ पर भी आक्रमण किया और इसे कब्जा करने का प्रयास किया या कब्जा किया, थोड़े समय तक रखा उसको। इसके अलावा जो मुगलिया है अल्लाह यार खां, इसने भी 1639 में यहाँ पर अपने आप को डेप्यूट किया था और यहाँ के राज्यों को जीतने का प्रयास किया था। तो शुरुआती आक्रांता रहे। लेकिन क्योंकि हम लचित की तरफ बढ़ रहे हैं तो थोड़ा सा इसको हम यहाँ पे स्किप करेंगे क्योंकि ये वाला पॉइंट उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट फिलहाल नहीं है। राजधानी आपको ध्यान रखनी है, अहोम राज्य की जो राजधानी है वो गढ़गांव है और इंपॉर्टेंट जिन रूलर्स के ऊपर हम चर्चा करने जा रहे हैं वो जयध्वज और चक्रध्वज हैं। और इनकी इंपॉर्टेंस क्या है इसको हम समझेंगे। इन्होंने कि, किस वीरता और बहादुरी से मुगल जो साम्राज्य के जो आक्रांता थे उनको टारगेट किया था। ठीक है, तो चलिए जानते हैं इनके बारे में। सबसे पहले हम समधारा की लड़ाई के बारे में जानेंगे जो 1616 से शुरू हुई। यहां पर राजा प्रताप सिंह की बात कर लेता हूं। राजा प्रताप सिंह इस वंश के दसवें राजा हैं, अहोम साम्राज्य के दसवें राजा हैं। 1616 में अहोम नौसेना और मुगल सेना के बीच में एक जोरदार भिड़ंत होती है। कारण क्या है? कारण यह है कि जो आरंभिक मुगल आक्रांता थे उन लोगों ने मुग ये अहोम सीमा के आसपास के जो छोटे मोटे राज्य थे उनके साथ कड़ी व्यापारिक नीतियां जो है वो लागू करी थी और वो धीरे धीरे उसको अहोम साम्राज्य तक लेकर के आना चाहते थे। और राजा प्रताप सिंह जो था वो मुगल साम्राज्यों की इस व्यापारिक नीति से बहुत ज़्यादा क्रोधित था और उसे बिल्कुल पसंद नहीं आती थी। इसी वजह से राजा प्रताप सिंह ने मुगल सेनाओं के साथ में छोटे मोटे शुरुआती जो है वो युद्ध किए। इसी युद्ध में एक खास युद्ध हमको फेमस तौर पर दिखाई देता है, वो समधारा की लड़ाई को कहीं ना कहीं लेकर के आता है। तो इसमें जब ये शुरुआती युद्ध हुआ 1616 में, तो इस शुरुआती युद्ध में ये जो मुगल सेना है इसको बहुत बुरी तरीके से हार का सामना करना पड़ा और इस हार को स्वयं मुगल सेना का एक सेनापति था जिसका नाम था मिर्जा नाथन, ये सेनापति था। इस सेनापति ने अपनी एक रचना लिखी, एक किताब लिखी जिसका नाम है, इसका नाम है।
बहारिस्तान ए घायली, ठीक है, तो बहारिस्तान ए घायली में मिर्जा नाथन लिखता है कि इस समधारा की लड़ाई में 1700 लोग मारे गए थे, जिनकी मुगल की बात कर, कर रहा है वो, मुगल सैनिकों की अगर हम बात करें तो मुगल सैनिकों में 1700 लोग मारे गए, 3400 लोग घायल हुए और तकरीबन 9000 जो मुगल हैं, सैनिक हैं, उनको इस अहोम राजा ने बंदी बना लिया था। तो आप समझ सकते हैं कि जहां हमने इतने बड़े मुगल साम्राज्य की वीरता की कहानियां पढ़ी हैं, वहीं इन मुगल साम्राज्य के शासकों को आरंभिक तौर पर धूल चटाने का काम भी इन अहोम साम्राज्य के राजाओं ने किया है। ठीक है, अहोम साम्राज्य के शासकों ने किया हुआ है। हालांकि इस लड़ाई से कोई अंतिम हल नहीं निकला और दो साल पश्चात एक बार फिर से आपसी भिड़ंत होती है और वो आपसी भिड़ंत 1618 में होती है हाजो नामक स्थान पर, इसलिए इसको हाजो का युद्ध कहते हैं। और इसमें भी मुगलों को जो है वो मुंह की खानी पड़ी, लेकिन फिर भी नुकसान जो है वो अहोम साम्राज्य का भी बार बार हो रहा था। जैसे कि ऐसा तो है नहीं कि अगर यहाँ पर 1700 लोग मारे गए हैं अगर मुगलों में, तो इधर का कोई नहीं मारा गया है ना। और इनके पास तो बहुत बड़ी सेना थी, इनके पास तो उतनी बड़ी सेना भी नहीं थी, तो जो थोड़े भी सैनिक मारे जाते थे इनके लिए बड़ा नुकसान यहाँ पर देखने को मिलता था उस हिसाब से अगर देखें तो। तो अंततः जो है ये हुआ कि बार बार इस तरीके की घटनाएं घटित हो रही हैं, तो कुछ आपस में संधि होनी चाहिए, तो आपस में संधि हुई। और लास्टली अगर हम देखा जाए तो शुरुआती तौर पर तो अहोम साम्राज्य अहोम साम्राज्य जो है वो विजेता घोषित होता रहा, लेकिन जैसे जैसे ये लड़ाई का कार्यक्रम बढ़ता चला गया, बार बार बैटल्स होते चले गए, तो उनमें अहोम साम्राज्य जो है वो पिछड़ता चला गया। और अंततः 1639 में मुगलों और अहोम साम्राज्य के बीच में एक संधि हो जाती है और इस संधि के कारण असोम जो है वो दो भागों में डिवाइड करके पश्चिमी और पूर्वी, जैसा मैंने मैप में आपको दिखाया था, उसमें से जो पश्चिमी भाग है ये मुगलों के पास चला जाता है और जो पूर्वी भाग है ये केवल अहोम साम्राज्य के पास में ओरिजिनली रह जाता है, जबकि ये पूरा का पूरा अहोम साम्राज्य के अंतर्गत आता था। ठीक है, तो इसमें मुख्य रूप से जो गुवाहाटी प्रांत है, इसमें मुख्य रूप से गुवाहाटी, कहीं कहीं गुवाहाटी इस तरीके से लिखा जाता है, गुवाहाटी जो प्रांत है वो प्रांत भी इसके अंतर्गत आ गया। तो अब जो आगे के जो राजा हुए, समधारा की लड़ाई के बाद जो आगे के राजा हुए, उन्होंने इसी पश्चिमी प्रांत को ऑक्यूपाई करने का, रीऑक्यूपाई करने का, अपने साम्राज्य में वापस लेने का तमाम सारे जो है वो प्लानिंग्स जो है वो किए हुए हैं। ठीक है, अब जरा देखिए, जब इस तरीके की संधि हो गई तमाम सारी घटनाओं के पश्चात, और फिर ये जो पूर्वी साम्राज्य पश्चिमी साम्राज्य जो है वो जब मुगलों के पास चला गया, तो इसको वापस बनाने की योजना जो है वो राजा प्रताप जो है वो फिर से करने लगता है और इसी वजह से उसने दोबारा से एक बार मुगलों से लड़ाई जो है वो छेड़ दी। और इस इस लड़ाई में बड़ी भूमिका जिन लोगों ने निभाई है वो इनको कह सकते हैं कि आप व्यावसायिक रूप के सैनिक थे, यानी एक प्रकार के व्यापारी थे जो सैनिकों के रूप में इस्तेमाल किए जा रहे थे। इनको पाइक सिस्टम के अंतर्गत रखा गया था। राजा ने अपने राज्य के जितने भी बेरोजगार थे उनको सेना में भर्ती करा लिया, सबका रजिस्ट्रेशन कराया और सबको सेना में भर्ती करा लिया और सबको अपने अहोम साम्राज्य के लिए लड़ने के लिए प्रेरित किया और तैयार किया। ठीक है, और इन सब चीजों को करने के लिए उसने बरबरुआ और बरफुकन, ये बरफुकन जो मैंने आपको कमांडर वाली जो पोस्ट बताई है, ये बरफुकन और बरबरुआ इस नाम के दो नए सैन्य पद बनाए। ये दोनों सैन्य पद हैं। ठीक है, सैन्य पद जो है वो इस तरीके के बनाए गए। तो ये शुरुआती काम जो है वो राजा प्रताप ने किया। लेकिन कुछ समय बाद राजा प्रताप जो है उसकी डेथ हो जाती है और उसके थोड़े ही समय पश्चात जो है उसका उत्तराधिकारी यहां पर गद्दी पर बैठता है, और वो कौन है? जयध्वज सिंह। अब देखिए 1648 में जयध्वज सिंह ने पश्चिमी प्रांत जो था उसके ऊपर कब्जा कर लिया। वो पश्चिमी प्रांत जो राजा जयसिंह के समय, राजा प्रताप सिंह के समय में आ, चला गया था मुगलों के पास में। ठीक है, उसको इन्होंने क्या किया, गुवाहाटी तक अपने साम्राज्य को रिकैप्चर कर लिया। और जब ये सारी खबर मुगल साम्राज्य में पहुंचती है तो मुगल साम्राज्य अपने Assam के प्रांत के आसपास के जो गवर्नर था मीर जुमला, उस मीर जुमला को यहां पर युद्ध के लिए भेजता है, जो कि उस समय बंगाल का गवर्नर था और बंगाल के आसपास के जो प्रांत थे उसके गवर्नर थे, क्योंकि वो इलाका पास पड़ता वहां से Assam के ऊपर अटैक करने का। तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए मीर जुमला ने बंदोबस्त किया जयसिंह से लड़ने का और गुवाहाटी प्रांत वापस लेने का, जो कि पहले अहोम साम्राज्य का ही था, लेकिन मुगलों ने संधि करके पश्चिमी जो प्रांत था जिसमें गुवाहाटी आता था वो ले लिया था, लेकिन आगे जयध्वज ने उनसे वापस छीन लिया था मुगलों से। तो अब मुगल इसे फिर से वापस छीनना चाहते थे, तो मीर जुमला के आ, कह सकते हैं कि नेतृत्व में 17 मार्च सोलह को, 17 मार्च सोलह को गढ़गांव पर उन्होंने कब्जा किया। ठीक है, गढ़गांव कौन सी जगह है, मैंने शुरुआत में आपको बताई है, अहोम साम्राज्य की राजधानी। न सिर्फ गढ़गांव बल्कि सिमु, सिमूलगढ़ या सिमलागढ़ इसी को बोला जाता है, और समधारा जहां पर भी बैटल हुआ था पहले, ये दो और महत्वपूर्ण जगहें थीं जिनके ऊपर इसने फिर से कब्जा कर लिया। तो ये बार बार आपको देखने को मिलेगा, कभी अहोम साम्राज्य का पलड़ा भारी हो रहा है, कभी मुगल साम्राज्य का पलड़ा भारी हो रहा है, लेकिन अंततः जब लचित का इंटरफेरेंस होगा तो आप फाइनली देखेंगे कि अंत में जब जीत होती है तो अहोम साम्राज्य की होती है और फिर मुगल कभी वापस नहीं आ पाते इनके साम्राज्य में। तो ये तो शुरुआती बैटल हमको इस तरीके का देखने को मिला। आई होप कि ये पॉइंट सारे आपको वन बाय वन क्लियर हो रहे होंगे।
तो मैंने आपको बताया कि जब ये मीर जुमला ने इसके ऊपर आक्रमण किया जयध्वज के ऊपर, तो जयध्वज लड़े जरूर वीरतापूर्वक, लेकिन इनके साम्राज्य मतलब ये हार गए और फाइनली गढ़गांव सहित सिमूलगढ़ और समधारा को उन्होंने कैप्चर कर लिया मीर जुमला ने। और साथ ही आप इसमें लॉस देखिए, जब संधि हुई तो तकरीबन बयासी हाथी, तीन लाख सोने चांदी के सिक्के, छह सौ पिछहत्तर बंदूकें और एक हजार जो जहाज थे। अच्छा, मुगल सैनिक जो थे उनके पास नौसेना नहीं थी, लेकिन जब आप बंगाल जैसे प्रांत में रहते हैं तो आपको नौसेना आपके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो उसी समय ही ये जो राजा हैं जयध्वज जो है वो पराजित हो जाते हैं और इस तरीके की जो चीजें हैं वो एज अ लॉस जो है वो उन्हें पे करना पड़ता है। राजा जयध्वज और मुगलों के बीच में एक बार फिर से युद्ध शुरू हो जाता है इन्हीं सब चीजों को लेकर के। और क्यों? क्योंकि दोनों ही मतलब इधर मुगल हार रहे हैं तो अपनी चीजों को रिकैप्चर करना चाह रहे हैं, उधर अहोम साम्राज्य हार रहा है तो संधि के दौरान उसे देना पड़ रहा है, लेकिन फिर से वो चीजों को वापस पाना चाह रहा है। ये सारी चीजें लगातार क्रम से जारी हैं। तो इन्हीं चीजों को ध्यान में रखते हुए फाइनली राजा जयध्वज ने फिर से मुगलों से के ऊपर आक्रमण किया, अपनी सेना को इंटरनली तैयार करते हुए। और ये एक इंपॉर्टेंट युद्ध हुआ जो कि एक ऐसा युद्ध था जो काफी ज्यादा अपमानजनक संधि के साथ समाप्त हुआ। अब जरा इस संधि पर और इस युद्ध पर गौर करिए। 23 जनवरी सोलह को गिलजारी घाट की संधि होती है, जब दोबारा जयध्वज जो है वो मुगलों के ऊपर आक्रमण करता है तब, और इसमें मुगल जो है वो जीत जाते हैं फिर से। और जब इसमें मुगल फिर से जीत जाते हैं तो मध्य और निचले अहोम का जो क्षेत्र है, यानी अभी तो पश्चिमी प्रांत तो गया ही गया था, मैंने आपको बताया, अब जो है वो मध्य और निचला अहोम यानी दक्षिणी अहोम का जो क्षेत्र था, जो मैप में मैंने शुरुआत में आपको दिखाया, ये भी चला गया। यानी अहोम साम्राज्य का एक बड़ा जो प्रोविंस है वो Mughals के पास में आ गया। इतना ही नहीं, एक लाख रुपए हर्जाना के तौर पर भरने के लिए कहा गया, हर्जाना भरने के लिए कहा गया। इसके अलावा प्रति वर्ष दस हाथी भी भेजने के लिए कहे गए थे। इसके अलावा राजा जयध्वज को अपनी बेटी और अपनी भतीजी को मुगल साम्राज्य में भेजना पड़ा। मुगलों में जो इस तरीके से स्त्रियों के लिए जो डिपार्टमेंट था जिसे आप हरम कहते हैं, हरम, तो मुगल हरम में भेजना पड़ा। और इनको जो है, इन दोनों जो बेटियां हैं, ये स्त्रियां जो हैं, इनको इस्लाम में कन्वर्ट यानी धर्म परिवर्तन जो है वो करने के लिए कहा गया। तो ये धर्म परिवर्तन हुआ। इसके अलावा तमाम सारे मंत्रियों को और इस राजा के बेटे को भी, तमाम सारे मंत्रियों को और इस राजा के बेटे को भी बंदी बना लिया गया। तो एक ह्यूज लॉस आपको यहां पर देखने को मिल रहा है और डायरेक्टली इस तरीके के लॉस से और इस तरीके की गिलजारी घाट की जो संधि है इससे ये रिप्रेजेंट हो रहा है कि कहीं ना कहीं अब जो अहोम साम्राज्य है वो पूरी तरह से दिल्ली की जो सल्तनत है या दिल्ली की जो बादशाहत है उसकी गुलाम है, और ये गुलामी इस स्वतंत्र अहोम साम्राज्य को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हुई। स्वाभाविक सी बात है कि रिबेल्स जो हैं वो अभी होने फिर से शुरू होंगे, यानी कि फिर से एक संघर्ष की कहानी हमको यहाँ पर देखने को मिलेगी।
तो ये वाली जो संधि हुई, क्योंकि मैंने कहा कि ये काफी ज्यादा अपमानजनक संधि है, अपमानजनक संधि, और इस अपमानजनक संधि के कारण ये जो राजा जयध्वज है ये अंदर ही अंदर घुटन महसूस करने लगा। उसे समझ में आने लगा कि हम हमारा जो सर है वो पूरी तरीके से मुगल सल्तनत के पैरों तले अब दब चुका है। तो वो इस हार को और इस तरीके की अपमानजनक संधि को बहुत दिन तक बर्दाश्त नहीं कर सका और उसकी डेथ हो जाती है, उसकी मृत्यु हो जाती है। और जब उसकी मृत्यु हो जाती है तो ये अपने सक्सेसर को अपने जाने से पहले अपने उत्तराधिकारी को यहाँ पर नियुक्त करता है, जिसका नाम है चक्रध्वज सिंह। ठीक है, ये चक्रध्वज सिंह को अपॉइंट करके चले जाते हैं, चल बसते। अब आगे जो है चक्रध्वज सिंह की बारी है अपने अहोम साम्राज्य को रीऑर्गेनाइज करने की और रिकैप्चर करने की, यानी कि फिर से संगठित करने और फिर से उसे पाने की, जो चीजें बिखर गई। और इसी चक्रध्वज ने अपनी सेना में जिस कमांडर को चुना वो कमांडर था lachit barphukan. अब यहां से शुरू होती है lachit barphukan की कहानी। तो इसके पहले आपने वी, वीर कह सकते हैं अहोम साम्राज्य जो है उसको देखा, और अब आप देखने जा रहे हैं कि किस तरीके से लचित जो बरफुकन है उसका इंटरफेरेंस यहां पर आता है और किस तरीके के उनके वीरता की कहानियां हमको यहां पर देखने को मिलती है। ये कमांडर इन चीफ चुने गए और कमांडर इन चीफ का मतलब ही हो गया बरफुकन। इसके अलावा एक और व्यक्ति को जो ये चक्रध्वज है उसने अपॉइंट किया, ये सैनिकों के प्रशिक्षण के लिए अपॉइंट किए गए थे बेसिकली, और इनका नाम था अतन बुराहा गोहेन। अतन बुराहा गोहेन जो है, अगर हम चक्रध्वज की बात करें तो चक्रध्वज का भी आरंभिक जो शासन है वो कहीं ना कहीं जो मुगल सल्तनत है उसके अंडर में ही आ रहा है, क्योंकि इनके जो पूर्वज थे वो हार चुके थे, मैंने आपको बताया। तो इनका भी प्रारंभिक रूलिंग जो है वो उनके अंडर में ही है, Mughals के अंडर में ही है। उनको हर्जाना देना पड़ रहा है, उनको सैन्य प्रणाली में इंटरफेयर करने का मौका दिया जा रहा है Mughals के सेना सेनाओं को। इन्हीं सब चीज़ों से बचते हुए किसी तरीके से एक सैन्य कमांडर जो प्रशिक्षित प्रशिक्षण कर सके सैन्य अधिकारियों को, और एक सैन्य कमांडर जो इन लोगों से मिल करके एक अच्छी नीति को इम्प्लीमेंट कर सके, लागू कर सके और जीत हासिल करवा सके, ऐसे दो लोगों को चुना गया, जिसमें से मैंने आपको बताया एक लचित है और दूसरा अतन है। अतन जो है वो अच्छे अच्छे जो राज्य के लोग हैं, सिपाही हैं, सैनिक हैं, साधारण जनता है, उनको ट्रेन कर रहे हैं और एक एडवांस लेवल तक ट्रेन कर रहे हैं, बेहतरीन सैनिक बना रहे हैं। और जब ये सब करते कराते 1667 तक का जब समय आ जाता है तो इस समय में गुवाहाटी का एक नया फौजदार जो फिरोज खान है वो सामने आता है और ये लगता है कि अब हमारी सेना जो है वो काफी हद तक तैयार हो गई। तो 1667 में फौजदार जो फौजदार है, ये ये आपका मुगल फौजदार है, ये आपका मुगल फौजदार है, और ये मुगल फौजदार सोच रहा है कि इतना बड़ा साम्राज्य के ऊपर ऑक्यूपाई हमने करी है, थोड़ा और प्रेशर डालते हैं, कुछ चीजें और जो जो वार्षिक जो कह सकते हैं कर आरोपित किए गए थे या फिर जो दूसरे प्रकार के दबाव डाले जा रहे थे, उस दबाव को ये बढ़ाने का प्रयास करता है। और इसी दबाव को बढ़ाने के प्रयास के दौरान ही ये चक्रध्वज है, ये सोचते हैं कि किसी तरीके से इनसे पंगा लिया जाए। तो अगस्त 1667 में जब चक्रध्वज को ये बिलीव हो गया या उसने ये पाया कि हमारी सेना अब तैयार है इनसे एक बार फिर से युद्ध लड़ने के लिए, तब lachit barphukan के नेतृत्व में और अतन बुराहागोहेन के साथ इन दोनों लोगों ने मिलकर के अहोम सेना जो है वो गुवाहाटी में बैटल करने के लिए गुवाहाटी की ओर चल देती है, क्योंकि गुवाहाटी अब इनके पास में नहीं है, मैंने आपको पहले बताया, ठीक है। तो ये वो समय है जिस समय ये जो दोनों कमांडर्स हैं इनके अंतर्गत ये सेना जो है वो चल पड़ती है युद्ध करने के लिए। अब जो बैटल होगा ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि जब ये आक्रमण करने जाएंगे तो अब इसमें जो है इन लोगों ने विशेष प्रकार की रणनीति का इस्तेमाल किया है। ये जानते हैं कि मुगल सैनिक जो हैं वो स्थल पे अच्छा लड़ते हैं और ये आ, समुद्र पे या पानी में जल सेना जो है इनकी बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं है और ना ही इनके पास है, जो है भी वो हम ही ने दी हुई है, तो इसके बारे में बहुत ज़्यादा जानते नहीं हैं। तो हम इनको किसी तरीके से पानी में युद्ध करने के लिए अगर हम प्रेरित करेंगे या कुछ इस तरीके के जाल में फंसाएं कि स्थल में युद्ध करने से हम बच जाएं, जल में युद्ध करना पड़ जाए इसे, तो हम हम हमको थोड़ा सा एडवांटेज रहेगा। और इसी के इसी प्रोग्राम के तहत या इसी प्लान के तहत ब्रह्मपुत्र के दोनों छोरों को इन लोगों ने कवर कर लिया, दोनों जो किनारे थे उसको इन दोनों सेनाओं ने। अच्छा, इनके युद्ध की एक बड़ी रणनीति है, ये जो विरोधी सेना है उसको अंदर आने देते हैं और अंदर आने के बाद ये तीनों तरफ से उसको घेर करके मार देते हैं या हराने का प्रयास करते हैं। ये एक विशेष रूप है, तो उसी चीज को यहां पर ये इंप्लीमेंट करना चाहते हैं और इस इस सब चीजों में इन्हें सफलता हासिल होती है और गुवाहाटी जो है गुवाहाटी जो है इनके कब्जे में आ जाता है। और जो फिरोज खान जो कमांडर था, जो वो सोच रहा था कि हम थोड़ा और प्रेशर देकर के और इनको हराने का प्रयास करें, वो बाय द वे बंदी बना लिया जाता है, ठीक है। अब ये बंदी बना लिया गया, तो एक तरीके से ये फिर से अहोम साम्राज्य की विजय हो गई, यहां से एक बार फिर से विजय आ गई। लेकिन इस चीज की खबर जब Auragjeb के पास पहुंची तो Auragjeb जो है ये खबर पाता है 9 दिसंबर सन सोलह सौ सड़सठ को, और इस खबर को पाने के पश्चात वो जो राजपूत राजा है राजा Ram Singh, इनको भेजता है। अब आप राजा Ram Singh को याद कर सकते हैं, ये राजा Ram Singh वही है, ये राजा Ram Singh जो हैं ये वही हैं जिनके बारे में आपने देखा था कि जो शिवाजी हैं, शिवाजी जब आगरा के किले में थे तो उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी इसी Ram Singh की थी। और Ram Singh के पिता जो थे वो मना करके या कह सकते हैं लेकर के आए थे शिवाजी को।
अब यही राम सिंह जो है, यही राम सिंह के नेतृत्व में इस Auragjeb ने एक सेना भेजी है अहोम साम्राज्य के ऊपर आक्रमण करने के लिए और एक विशाल सेना तैयार करके दी। आप इसकी सेना देखिए कितनी बड़ी है, चार हज़ार तो सामान्य सैनिक हैं, साधारण सैनिक, तीस हज़ार पैदल सशस्त्र सेना है, अठारह हज़ार तुर्की और तेज तर्रार घोड़े वाली सेना है, पंद्रह हज़ार तीरंदाज हैं और चालीस जहाज़ हैं। इतनी सेना, इतनी बड़ी सेना लेकर के ये राम सिंह आक्रमण करने के ऊपर चलता है। 27 दिसंबर सोलह को Assam के ऊपर जो है ये आक्रमण कर दिया जाता है और इस आक्रमण को रोकने के लिए सराई घाट पर मुगलों की नेवल फौज को रोकने की तैयारी की जाती है। अब यहां पर भी वही प्लान है कि किसी तरीके से इन नेवल फोर्सेस को रोक दिया जाए। अब बचेंगे हमारे पास में केवल इनके जो स्थल में युद्ध करने वाले सैनिक हैं और उन स्थल में युद्ध करने वाले सैनिकों को किसी तरीके से पानी वाले रास्ते पर लेकर के आ जाए एक बार फिर से। और इसी चीज के लिए जो वहां पर गुवाहाटी में छोटी सी जगह थी, तकरीबन आ, कह सकते हैं कि एक या डेढ़ किलोमीटर के आसपास की जो जगह थी, उस जगह को जगह जगह पर मिट्टी के किले बना करके, पुराने जो किले हुआ करते थे उनके बड़े बड़े जो तोरण वगैरह होते थे उन सबको तोड़ करके और तमाम मिट्टी के छोटे छोटे किले बना करके इस रास्ते को बहुत ज़्यादा क्या कर दिया गया, आ, बहुत ज़्यादा इसमें परेशानी खड़ी कर दी गई, जिससे कि सेना प्रॉपरली जो है वो ना आ पाए, सीधे सीधे ना आ पाए, उबड़ खाबड़ कर दिया रास्ते को, इस तरीके के हर्डल्स जो है वो लगा दिए तमाम तरीके के। और अंततः मुगल सैनिक जो है इस चीज़ के लिए मजबूर हुए कि अब अगर उन्हें सीधा रास्ता चाहिए तो उन्हें पानी के रास्ते से ही आक्रमण करना होगा। इन्होंने आक्रमण किया और यही लचित की सेना चाहती थी और परिणाम यह हुआ कि फाइनली जो अहोम साम्राज्य के जो राज विजय जो लोग हुए वो विजेता घोषित हुए, यानी मुगल सेना यहां पर हार गई। मुगल सेना यहां पर आपको हारते हुए दिखाई दे रही है। दो साल बाद सोलह में मानस नदी के पास में एक बार फिर से बैटल होता है और इस बैटल में अहोम साम्राज्य के जो सैनिक हैं उनको काफी नुकसान हुआ, क्योंकि दुगनी शक्ति के साथ एक बार फिर से आक्रमण किया गया राम सिंह के नेतृत्व में। इसमें जब काफी ज्यादा नुकसान हुआ तो लचित को एक समय ऐसा लगा कि अब हम हार जाएंगे, और जब उसे ऐसा लगा तो उसने अपने सैनिकों को गुवाहाटी से पीछे हटने का आदेश दे दिया। और इस तरीके से राम सिंह को यह लगा कि अब जो है ये सब हार गए, ये सरेंडर हो जाएंगे। सरेंडर ना होकर के इन्होंने अपने सैनिकों को पीछे वापस बुला लिया और लचित खुद जो है वो घायल अवस्था में राजा राम सिंह से मिलने गया। इनफैक्ट इससे काफी ज्यादा मीठे मीठे शब्दों में बात भी करी एज अ प्रोपोगेंडा। और ये राजा राम सिंह को जाकर के राजा भाई कह के बुलाते हैं और राजा भाई ऐसा है वैसा है, आप तो बड़ी सेना लेकर के आ गए, हम युद्ध नहीं कर पाएंगे, हार जाएंगे, ऐसे ऐसे करके बातें जो है वो करने लगे। और इस तरीके से जो राम सिंह है उसे लगा कि अब यहाँ पर युद्ध की कोई जरूरत ही नहीं है, अब तो ये सरेंडर जैसी जो वो चीज़ें हैं, सिचुएशन है वो दिखाई दे रही हैं। तो ये थोड़ा सा अपने जो जो कह सकते हैं कि सैन्य एक्टिविटीज थी उसको लेकर के जो राम सिंह है वो थोड़ा सा क्या हुए, ढीले पड़ गए। और इसी का फायदा उठा करके लचित ने अपनी सेना को फिर से रीऑर्गेनाइज कर लिया कुछ ही दिन के अंतर्गत। और पहले से ही जो फिरोज खान जो गिरफ्तार था, जो फिरोज खान पहले से ही गिरफ्तार था, उस फिरोज खान को अब दूत बना करके भेजा गया। इधर इन्होंने समय मांगा, संधि कर ली कि ठीक है हम नहीं करेंगे, ये वहां से वापस आ गए, अपनी सेना को रीऑर्गेनाइज किया कुछ ही दिनों के अंतर्गत, और जो कैदी था उस कैदी को फिर से मुगल सेनापति के पास भेज दिया। मुगल सेनापति कौन है? राम सिंह। राम सिंह को भेजा। राम सिंह ये खबर सुनकर के चौंक गया जिसमें यह कहा गया था कि हम तुम्हारी सेना से लड़ने के लिए फिर से तैयार हैं, जबकि राम सिंह तो अभी ये सोच करके गया था कि अभी तो वो लड़ने के लिए तैयार नहीं था और अभी लड़ने के लिए तैयार हो गया है। तो इन सब चीजों को देखते हुए अचानक से एक बार फिर से दोनों सेनाएं आमने सामने होने की स्थिति में आ जाती हैं। अब क्योंकि यहां पर कूटनीति का इस्तेमाल किया गया था तो मुगल सेनापति ने भी कूटनीति का इस्तेमाल किया। मुगल सेना ने खुद को चार हिस्सों में बांटा, जबकि अहोम जो सेना थी उसने अपने आप को दो भागों में बांट दिया। इन्होंने पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण में चार सेना, और जो उत्तरी सेना थी वो उत्तरी जो सेना का कमान था, उत्तरी सेना नॉर्दर्न जो सेना का जो कमांड कमांड जो कर रहा था वो खुद जो है राम सिंह ही कर रहा था, और बाकी में अलग अलग सेनापति लगा रखे थे उसने। अहोम साम्राज्य जो है वो दो भागों में बटा था, नॉर्दर्न और सदर्न में। नॉर्दर्न को देखने का काम जो है वो अतान कर रहे थे, जो मैंने आपको बताया था, जो सैन्यों सेनाओं को प्रशिक्षण देने का काम कर रहे थे। और जो दक्षिणी था जो पॉइंट, उसको लचित जो है वो कहीं ना कहीं क्या कर रहा था, लचित जो थे वो कमांड कर रहे थे, साउदर्न वाला जो पार्ट था। अब देखिए उधर ये ये दो भागों में बट गए हैं। इन लोगों ने क्या किया था, अपनी सेना में आगे जो सैनिक थे, आगे जो सैनिक थे उनको ब्राह्मणों के वेश में खड़ा किया था, ब्राह्मण के वेश में, जिससे कि तेजी से आक्रमण ना हो सके और ये समझने में देर लग जाए कि आखिर कौन है ये लोग। वास्तविक रूप में ये ब्राह्मण के रूप में खड़े हुए सेनानी थे। हालांकि ये जो राम सिंह है, राम सिंह ने भी चतुराई का सामना किया। अपनी एक सेना की जो कमांड थी उसमें एक स्त्री को पुरुष के वेश में जाकर के भेजा लड़ने के लिए, सेना का सेनापति बना करके। बहरहाल 5 अगस्त सोलह सौ उनहत्तर को आलाबोई की पहाड़ियों के बीच में दोनों सेनाओं का आमना सामना हुआ।
और इसके परिणाम जो है वो आपको चार चरणों में देखने को मिल सकते हैं। पहले चरण की अगर हम बात करें तो मदनवती वो स्त्री है जो पुरुषों के रूप में पुरुषों के रूप में सैन्य कमांडर के रूप में सामने आती है मुगलों की तरफ से। क्यों? क्योंकि राम सिंह ये चाहता है कि एनी हाउ अगर अहोम जीत भी जाएं, अच्छा अहोम जो है वो स्त्रियों को काफी सम्मान देते हैं और थोड़ा नैतिक युद्ध करने वालों में से हैं, तो उन्हें ये लगता है कि बाय the way अगर वो जीत भी जाते हैं तो बाद में हम उन्हें एहसास दिला सकें कि तुमने एक स्त्री को हरा करके युद्ध जीता है और एक गिल्टी फील करा सकें कि तुम कोई वास्तविक, तो इससे इसका असर जो है वो जो सामान्य सैनिक हैं उनके ऊपर पड़ेगा। ये भी एक प्रोपेगेंडा था एक तरीके का देखा जाए तो। लेकिन मदनवती जो है ये अहोम साम्राज्य की, अहोम की चार टुकड़ियों को तहस नहस कर देती है। अहोम साम्राज्य के जो चार भाग हैं उसको बुरी तरीके से नुकसान पहुंचाती है। पुरुष के रूप में ये स्त्री है, ठीक है। लेकिन जब दूसरा चरण आता है तो पहले चरण में मैंने आपको जैसे बताया कि अहोम जो है वो लगभग लगभग कमजोर साबित होते हैं, लेकिन इसी युद्ध का जो दूसरा फेज है, इस दूसरे फेज में मदनवती को मौत का सामना करना पड़ता है और इसके मारे जाने के साथ ही मुगलों की सेना को अहोम सैनिकों ने बुरी तरीके से परास्त न सिर्फ किया बल्कि एक बड़े एरिया पे कब्जा भी कर लिया। साथ ही साथ मुगलों को ब्रह्मपुत्र नदी पार करने से रोक दिया गया, क्योंकि अगर ये ब्रह्मपुत्र नदी को पार कर लेते तो शायद जो है एक बड़ी जो नेवल कमांड है वो भी इनके ऊपर आक्रमण कर सकती थी, और जो उसके बाद का जो रास्ता था वो पहाड़ी और मैदानी इलाका था, तो जिसमें मुगल सैनिक जो है इसके ऊपर भारी पड़ सकते थे। तो एनी how Brahmaputra नदी को पार करने से इन्होंने रोका। तीसरे चरण में मीर नवाब की पैदल सेना को अहोमी घुड़सवारों ने खदेड़ डाला। तो एक बार जो तीसरा वाला जो रूप हुआ उसमें भी कहीं ना कहीं राम सिंह को मुंह की खानी पड़ी। और जो चौथा चरण है उसमें अगर हम देखें तो करीब दस हजार अहोम सैनिक जो है वो बुरी तरीके से मारे गए, भयंकर तरीके से दस हजार अहोम सैनिकों की निर्मम जो है वो हत्या कर दी। निर्मम क्या, बैटल फील्ड में है तो मारे गए बुरी तरीके से। तो पहला और लास्ट वाला चरण जो है वो कहीं ना कहीं मुगलों की तरफ झुका और बीच के दो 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 चरण थे उसमें अहोमियों को अपना वर्चस्व जो है दिखाने का मौका मिला। अब यहां से एक फाइनल जंग की ओर अहोम सेना बढ़ जाती है और ये है सराय घाट की जंग। इसको बोला गया battle of Saraighat, Saraighat की जंग। और इसी में अहोम सेना की ऐतिहासिक जीत होती है, जिसमें जो लचित हैं कमांडर, जिन्होंने पिछले युद्धों में भी बहुत ही शानदार प्रदर्शन किया, उन्होंने यहाँ पे गोरिल्ला युद्ध को बहुत अच्छी तरीके से लागू करके अपने सेना को जिताने का प्रयास किया है। आइए जरा उसको समझते हैं। अब राम सिंह को यह समझ में आ गया था कि आसानी से हम सामने आमने की लड़ाई में अहोम से जीत नहीं सकते हैं, या जीत भी सकते हैं अगर, तो इसमें बहुत मतलब शंका वाली बात है कि आप जीत जाओ तो बड़ी बात है, ऐसी वाली चीज उसको समझ में आ गई। इसलिए उसने अहोमियों के बीच में फूट डालने की कोशिश करी और उन्हें उपहार देके, तोहफे दे करके, बड़े बड़े राजकीय पद दे करके उन्हें अपनी तरफ फंसाने की कोशिश करी, लेकिन वो इसमें कामयाब नहीं हुआ। 1639 में एक संधि के अनुसार Assam के बंटवारे का प्रपोजल जो है उसने दे दिया और ये कहा कि इस भाग को मैं आप लोगों को चलाने के लिए दूंगा, लेकिन वो साम्राज्य मेरे अंतर्गत ही होगा। ऐसे प्रपोजल से जो अहोमी थे वो बहुत ज्यादा प्रभावित नहीं होने वाले थे। लेकिन इसी बीच एक बुरी खबर ये आती है कि जो राजा चक्रध्वज था, जिसने अपनी सेना का कमांडर इन दो लोगों को चुन रखा था, उस चक्रध्वज की भी मौत हो जाती है और उसकी जगह उसका जो भाई है उदयादित्य सिंह, ये गद्दी पर बैठता है। उदयादित्य सिंह ये जानते थे कि पुराने जो बैटल्स हैं उनसे लड़ने के जो तरीके हैं वो लचित और अजित जो हैं उन लोगों के द्वारा अच्छी तरीके से संभाले गए हैं, तो इसने सैन्य सैन्य विभाग में कोई इंटरफेयर नहीं किया और उन्हीं दोनों लोगों को, उन्हीं दोनों कमांडरों के बलबूते पर उन्होंने जो अपना गुवाहाटी का फैसला है वो इन्हीं के हाथ में छोड़ दिया कि भाई तुमको जैसे गुवाहाटी रिकैप्चर करना हो करो, पश्चिमी सीमा और दक्षिणी सीमा को जैसे रिकैप्चर करना हो करो, आपके ऊपर हम पूरे भरोसे मंद हैं और अब पूरी सहायता हम आपको प्रदान करने का प्रयास करेंगे। तो एक तरीके से राजा की तरफ से इन लोगों को फिर से खुली छूट मिल गई और बुरफुरकान जो है, बरफुरकान जो है, यानी lachit barphukan जो है, उनके जो सैनिक हैं उन्होंने छापा मार युद्ध की रणनीति को इस बार अपनाया। क्योंकि ये भी देखो, ये भी एक तरीके से ये छापा मार की जगह ये बहलाने फुसलाने का काम कर रहे हैं और समझ रहे हैं कि आमने सामने के युद्ध में नुकसान है कहीं ना कहीं, ये भी समझ रहे हैं आमने सामने के युद्ध में नुकसान है, तो इन्होंने छापा मार युद्ध नीति को लेकर के आए। और ये छापा मार युद्ध नीति को लाने की वजह से ही इस व्यक्ति को या इन्हें जो Assam साम्राज्य है, जो अहोम साम्राज्य है, अहोम साम्राज्य का शिवाजी कहा जाता है। तो क्यों इनको अहोम साम्राज्य का शिवाजी कहा जाता है ये आपको समझ में यहां से थोड़ा सा आ गया होगा, ठीक है। अब देखिए सरायघाट की जंग को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं। सरायघाट जो जगह है उस जगह पर मुगलों को रोकने की जिम्मेदारी जो है वो किसके पास में आ गई, lachit barphukan के पास। लेकिन समस्या ये थी कि lachit barphukan पिछले के पिछले जो बैटल्स थे उसमें काफी घायल भी हुए थे और इस समय काफी ज्यादा बीमार पड़ चुके थे, और इसी वजह से राम सिंह की सेना को यह लगता था कि जीत तो हमारे हाथ में है, अब कोई दिक्कत नहीं है, अब हम अंदर की ओर चलते हैं, इनके साम्राज्य के अंदर की ओर चलते हैं। नेवल, मुगल नेवल कमांडर जो था उस समय वो था मुनव्वर खान, और मुनव्वर खान यही सोचते हुए अंदर चला गया कि हमारी ही जीत होगी, क्योंकि उसे मालूम था कि कहीं ना कहीं lachit barphukan जो है वो बहुत ज्यादा बीमार हो गया है। हालांकि सेना जो थी, अहोम जो सेना थी, उसका भी कॉन्फिडेंस काफी लूज हो चुका था क्योंकि ये बीमार थे और पिछले कुछ बैटल जो है वो लगातार हारे भी थे।
खैर, मुनव्वर खान जो है वो अंधरू बली में आगे की ओर एंटर कर जाता है। और अंधरू बली आप देख सकते हैं, ये जो जगह आप देख रहे हो ना, ये वाली जो जगह है, ये अंधरू बली है, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा जूम करके अगर आपको दिखाऊं, आप जरा देखिए इसको, ये वाला जो हिस्सा है ये अंधरू बली है। ये जो नेवल कमांडर है ये अपनी फोर्स को लेकर के एंटर कर गया। और मैंने आपको पहले ही बताया है कि ये जो अहोम सैनिक हैं इनके पास में अब छापामारी पद्धति के अलावा कुछ और बचा नहीं, तो इन्होंने इनकी सेना को अंदर आने दिया। और ये जो सेना है ये अब तीन जगहों से गिर गई और फाइनली जो मुगल सैनिक है वो एक ट्रायंगुलर शेप में, ये ट्रायंगुलर शेप में तीन जो कोण यहाँ पर बन रहे हैं, इन तीनों कोणों पर जाकर के जो अहोम सेना है वो इन्होंने इनको इस तरफ से घेर लिया और इनके सैनिक यहाँ पर पैच हो गए। स्वाभाविक सी बात है, इसे ये लग रहा था कि ये आसानी से जीत हासिल कर लेगा, तो इसने अगल बगल बहुत ज्यादा ध्यान नहीं दिया कि क्या घटित हो सकता है हमारे साथ। यहां पर मुनव्वर खान जब एंटर कर जाता है तो लचित और मुनव्वर मुन, लचित मुनव्वर खान और उनके जो सैनिक हैं उनको घेर लेता है। अब देखिए, अभी मैंने आपको बताया कि lachit borphukan जो है वो गंभीर रूप से बीमार था और इसी चीज को ध्यान में रखते हुए इसने लापरवाही बरती और ये अंदर चला गया साम्राज्य के, और वो भी नदी के माध्यम से गया है, जो कि Mughals का लूज पॉइंट है और अहोम सैनिकों का स्ट्रांग पॉइंट है। लेकिन क्योंकि रिएक्शन एक्टिविटीज हुई नहीं और इसकी वजह से इसे लगा कि शायद ये लोग जो है डिफीट पहले से ही एक्सेप्ट कर चुके हैं, इसलिए वो अंदर तक अपना नौसैनिक घेरा लेकर के चला गया। लेकिन इसी बीच लचित जो है वो सामने आ जाता है और इससे जो सैनिक हैं उनके अंदर जो कह सकते हैं कि ये जो अहोम सैनिक है इनके अंदर एक से एक बार फिर से जो है उत्साह जाग उठता है कि हमारा कमांडर आ गया। तो दोनों चीजें पॉजिटिव हुई कहीं ना कहीं अहोम सेनापतियों के लिए या अहोम सैनिकों के लिए। और यहां पर ब्रह्मपुत्र नदी पर यह एक प्रकार का ट्रायंगल शेप में लचित ने घेर लिया। तो एक शेप जो है वो कामाख्या मंदिर की तरफ, दूसरा जो है अश्वक्लांता की तरफ जो विष्णु मंदिर था, और तीसरा जो है वो ईटाकुली की तरफ। तो ये वाला जो पॉइंट है नीलांचल हिल्स के पास में जो ये पॉइंट आपको देख, देखने को मिल रहा है, ये आपका कामाख्या मंदिर की तरफ का था, कामाख्या मंदिर की तरफ का, ठीक है। और ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट, ये पॉइंट आपका विष्णु मंदिर की तरफ है, विष्णु मंदिर की तरफ, ठीक। और ये वाला जो पॉइंट है यहां पर एक कह सकते हैं पहाड़ी है और यहां पर एक किला भी है, और यहां पर किला कौन सा है, ईटाकुली, ईटाकुली किले की पहाड़ियां जो है, किले और पहाड़ियों से ये जगह घिरी थी। तो यहां के सैनिक और यहां के सैनिक और यहां के सैनिक से तीनों तरफ से इनको ब्लॉक कर दिया और आप भाई साहब अंदर हैं। अब आप क्या कर सकते हैं, ये स्ट्रेटजी को अपनाया और ये उस समय नई टेक्निक के रूप में जो है वो सामने आया। और ये निर्णय काफी हद तक, मतलब मैंने आपको इसके पहले बताया, दोनों ही सेनाएं पस्त हो चुकी थी और दोनों ही डायरेक्टली जो है आगे आमने सामने के युद्ध को नहीं करने की स्थिति में थी। ऐसे चलते चलते ये फाइनल एक सरायघाट का युद्ध जो है वो फाइनल बैटल के रूप में हमको देखने को मिलता है। स्वाभाविक सी बात है, तीन तरफ से घिरी ये सेना, ये जो सैन्य कमांडर है, नेवल सैन्य कमांडर जिसका नाम था यहां पर मुनव्वर खान, ये जीत की खुशी में मग्न था और नदी में बैठ करके अपनी नाव को रोक करके वहां पे ड्रिंक करने लगा और इसी दौरान एक गोली आई और उनकी कनपटी को पार कर गई। तो ये गिर पड़ा और तमाम सारे जो मुगल सैनिक थे उनमें अफरा तफरी मच गई, बुरी तरीके से पराजित हुए, तमाम सारे किसी तरीके से नाव से बच निकलने में कामयाब हुए और बाकी सारे जो थे वो बहुत सारे मारे गए। और राम सिंह भी अपनी सेना को लेकर के वापस चला गया, वहां से भाग निकला राम सिंह एक तरीके से। तो ये एक तरीके से निर्णायक युद्ध हुआ जो कि काफी लंबे समय तक चला और अहोम सेना इसमें जो है फाइनली विजय रही और इसके बाद मुगलों ने यहां पर कभी भी आकर के आंख उठा करके नहीं देखा। हालांकि इसके बाद भी छोटे मोटे बैटल्स मुगलों के और इनके होते रहे, लेकिन अहोम सेना अब स्ट्रांग हो चुकी थी और वो अब अपने पूरे रिकैप्चर्ड स्टेट को दोबारा से कभी भी गुलामी तक नहीं पहुंचा सकती थी। हालांकि जब ब्रिटिशर्स आते हैं तो उनसे ये अहोम सेना पराजित होती है और Assam के युद्ध में ये लोग बर्मा के साथ में जो है उनकी सीमा के साथ में पराजित होते हैं। 1672 में कलियाबोर में लचित एक बार फिर से बीमार होता है और उसकी वहीं पर डेथ हो जाती है। तो ये थी पूरी कहानी। इनकी मृत्यु के बाद जैसा कि मैंने कहा कि थोड़े मोड़े युद्ध होते हैं, लेकिन फाइनली 1682 में मुगलों को ये Assam से पूरी तरीके से खदेड़ दिया जाता है और दोबारा ये कभी वापस नहीं। ये थी पूरी कहानी इस वीर योद्धा की और उम्मीद करते हैं कि आपको ये कहानी और ये पूरा का पूरा इसके द्वारा, इनके द्वारा जो लड़े गए बैटल्स हैं, इनके बैटल्स की जो टेक्निक है वो अच्छी तरीके से समझ में आई होगी। और अहोम साम्राज्य के इस वीर शिवाजी को एक बार मैं फिर से करता हूं नमन। 400वीं जयंती पर इनके लिए पूरा देश जो है, वो पूरा जो राज्य है Assam साम्राज्य राज्य जो है और उसके साथ जो पूरा देश है वो इनकी जयंती को मना रहा है। तो ऐसे भूले हुए नेवल कमांडर को फिर से हमने याद किया StudyIQ पर और आशा करते हैं कि आपको इनसे संबंधित अहोम साम्राज्य की इंपॉर्टेंस भी समझ में जरूर आई होगी। तो चलिए अब बारी है हमारे प्रश्न की। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य अहोम के बारे में सही नहीं है? अहोम साम्राज्य दो वंशों में विभाजित किया गया था जिसे पैक कहा जाता था। अहोम समाज बहुत परिष्कृत था। अहोम राज्य का निर्माण भूइयों की पुरानी राजनीतिक व्यवस्था को दबाकर किया गया था।
या हटाकर किया गया था। अहोम राज्य मजबूर श्रमिकों पर निर्भर था, मजबूर जो श्रमिक थे उन पर निर्भर था, जिन्हें मजदूरी, जिनसे मजदूरी कराई जाती थी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें दे सकते हैं और आप हमसे इस प्रश्न को यहां पर इसका आंसर भी शेयर कर सकते हैं T dot M E virad dubey zero one और इस तरीके की सोशल मीडिया हैंडल से आप हमसे कहीं पर से भी जुड़ सकते हो। आशा करते हैं कि आपको ये पूरा का पूरा लेक्चर समझ में आया होगा। फिर इसी तरीके से मुद्दे की बात में किसी एक व्यक्तित्व को लेकर आपके समक्ष सामने हाजिर होऊंगा या फिर दूसरी कोई मुद्दे की बात के महत्वपूर्ण बिंदुओं को आपके समक्ष शेयर कर रहा हूं। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।